दोस्तों, ज़िफैक्टनस लेट क्रेटेशियस की सबसे बड़ी बोनी मछलियों में से एक थी और इसे समुद्र के सबसे भयंकर जीवों में से एक माना जाता है। ज़िफैक्टनस का पहला जीवाश्म 1850 के दशक के दौरान नायब्रारा चाप में खोजा गया था। ज़िफैक्टनस लगभग 112 मिलियन वर्ष पूर्व क्रेटेशियस अवधि के अंत में रहता था। बोनी मछली क्रेटेशियस पैलेओजीन विलुप्त होने लगभग पैंसठ मिलियन वर्ष पूर्व तक जीवित रही। दोस्तों, ये डंक्लियोस्टियस फिश है। डंक्लियोस्टेस आर्थ्रोडाया प्लेकोडर्म मछली का एक विलुप्त जीन है जो लगभग तीन सौ अट्ठावन माइनस तीन सौ बयासी मिलियन वर्ष पूर्व स्वर्गीय देवोनियन काल के दौरान अस्तित्व में था। और दोस्तों, इसका पहला जीवाश्म 1870 में कैंसस में खोजा गया था। दोस्तों, और ऐसी विलुप्त मछलियों के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।